ओके, तो प्रीव्यू में आपने एक कार्टून वाली वीडियो देखा होगा जो कि इंस्टाग्राम रील पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में और इसे क्रिएट करना भी बहुत ही आसान है। ट्रेंडिंग है और क्रिएट करना भी आसान है, तो यार आखिर हम क्यों ना क्रिएट करें। ओके, तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट ट्यूटोरियल मिलेगा कि आप कैसे इस टाइप का कार्टून वीडियो क्रिएट कर सकते हो, वो भी बहुत ही ईजी स्टेप में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके, तो कार्टून वाला वीडियो क्रिएट करने के लिए हमें स्नैपसीड की रिक्वायरमेंट होने वाली है, ठीक है। तो आप इसे प्ले स्टोर से गेन कर सकते हो। सॉरी स्नैपसीड मैंने बोला ना, <laughs> snapchat इसका नाम है, ठीक है। तो snapchat को ओपन कर लेना, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको फिल्टर से यूज़ करना है। एक cartoon filter होता है, तो पूरा लास्ट में हम आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद एक्सप्लोर के ऊपर हम क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे सिंपली सा सर्च के ऊपर जाएंगे और कार्टून सर्च कर देंगे, ठीक है। कार्टून सर्च करने के बाद ना यहाँ पे बहुत सारे कार्टून वाले इफेक्ट आ जाएंगे, जैसे कि आपने जो देखा वीडियो उसमें ये वाला इफेक्ट अप्लाई किया गया था, और भी यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट हैं। तो देख लेना आपको कौन सा रिक्वायरमेंट है या फिर मीन्स कौन सा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मुझे तो ये वाला सही लग रहा है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जस्ट इस इफेक्ट के साथ एक वीडियो शूट कर लेना होगा, ओके। तो इस तरीके से मीन्स एक आप बना लेना, ठीक है। एंड उसके बाद इसे कर लेना है सेव। सेव करने के बाद सिंपली सा सेव टू मेमोरी के ऊपर क्लिक करना। इसे डिवाइस में सेव करने का एक अलग स्टेप होता है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देने वाला हूँ, ठीक है। तो एक इस तरीके से आपको शूट कर लेना होगा। देन उसके बाद सिंपली सा बैक करना है, ठीक है। और दूसरा एक और आपको क्लिप शूट करना है, ठीक है। अब वो जो क्लिप होगा ना उसे आपको मीन्स मैनुअली कर लेना, कोई जो अच्छा फिल्टर लगे। यहाँ पे बहुत सारे फिल्टर हैं, इनमें से जो फिल्टर आपको अच्छा लगे उसके साथ एक शूट कर लेना, ठीक है। हाँ, ये वाला फिल्टर ठीक ठाक लग रहा है, ठीक है, मीन्स आईफोन टाइप का लग रहा है। तो इस टाइप का जो भी फिल्टर होगा उसके साथ एक वीडियो को शूट कर लेना है, ओके। तो ये शूटिंग हो चुकी, अब उसके बाद सेव कर लेना है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे हमने दो वीडियो को शूट किया, एक कार्टून वाले के साथ और एक मीन्स अच्छा फिल्टर के साथ। तो दोनों को हमने सेव कर लिया। अब उसके बाद हम बैक करेंगे, ओके। बैक करने के बाद सिंपली सा फिर से snapchat को ही ओपन करना है, ओके। एंड उसके बाद इस वाले बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो भी आपने मीन्स शूट किया होगा ना ये सब वीडियो ये सब, तो वो आ जाएगा, ओके। तो सिंपली सा इसके ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे टैप करके इसे आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो एक्सपोर्ट और सेंड स्नैप के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद यहाँ पे सिंपली से आपको सेव करने का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कहीं ना कहीं। हाँ, मिल चुका है, तो इसके ऊपर क्लिक कर दे, ठीक है। ये एक्सपोर्ट हो चुका।
अब सेकंड ये वाला हमने शूट किया था तो इसे भी उसी तरीके से सिंपली से यहाँ से एक्सपोर्ट एंड उसके बाद स्क्रॉल थोड़ा सा और डाउनलोड, ठीक है। तो ये हो चुका, हमारे दोनों वीडियो बन चुकी। अब उसके बाद क्या करना है हमें एडिट। अब एडिट करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी दो एप्लीकेशन, क्योंकि यार लेंस ब्लर इफेक्ट और ये जूम इफेक्ट दोनों अलग अलग एप्लीकेशन में है, ठीक है। तो सबसे पहले हम वी एन एडिटर को ओपन करते हैं। तो वी एन को हम ओपन कर लेंगे एंड उसके बाद सिंपली सा यहाँ पे ये ऐड ये सब अगर आ रहा है तो स्किप कर देना है एंड प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको ये अपनी वीडियोज़ को यहाँ ऐड करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये कार्टून वाला ऐड करना है, देन उसके बाद ये नॉर्मल वाला ऐड करना है एंड यहाँ पे एरो के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड हो चुका। अब उसके बाद जो म्यूजिक आप लगाना चाहते हो, मतलब कि जो भी ट्रेंडिंग में वो वाला म्यूजिक को यहाँ पे आप यूज़ करना है, ठीक है। ट्रेंडिंग म्यूजिक के साथ अच्छा रहेगा, मीन्स वायरल होने का ज़्यादा चांसेज है। तो म्यूजिक के ऊपर क्लिक करके म्यूजिक एंड उसके बाद जो भी ट्रेंडिंग होगा उसे जस्ट यहाँ पे आप ऐड कर देना। ओके, तो मुझे म्यूजिक मिल चुका है अच्छा वाला। अब चूज़ के ऊपर क्लिक कर लेंगे एंड यहाँ पे हमारा म्यूजिक ऐड हो गया, ठीक है। अब उसके बाद डन करेंगे तो ये ऐड हो चुका। अब म्यूजिक में ना आपको कुछ ऐसा म्यूजिक चूज़ करना कि जिसमें थोड़ा बीट हो, ठीक है। बीट के साथ अच्छा लगेगा वीडियो। ओके, तो बीट को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, म्यूजिक के ऊपर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद बीट्स के ऊपर जाएंगे और इसे आप प्ले करोगे तो यहाँ पे आपको बीट सुनाई देगा, ठीक है। जैसे कि मेरे वाले जो म्यूजिक है इसमें यहाँ पे बीट है, ओके, यहाँ पे बीट है, तो हम क्या करेंगे इसके ऊपर क्लिक कर दिया, बीट ऐड हो गया एंड उसके बाद यहाँ पे भी एक बीट है तो यहाँ पे भी हमने ऐड कर दिया, ठीक है। अब इस तरीके से मीन्स आपको बीट ऐड कर लेना होगा, ठीक है। और उसके बाद करना है डन। बीट को यूज़ करने से मतलब कि बीट वाला सॉन्ग यूज़ करने से बेनिफिट ये है ना कि जब हम ट्रांजिशन यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ओके। अब उसके बाद इसे प्ले करना है एंड प्ले करने के बाद आपका जो बीट है ना उतना ही दूर तक ये फर्स्ट वाले को रखना होगा, ओके। तो फर्स्ट वाले क्लिप का आप या तो मीन्स इसे डायरेक्ट छोटा कर दो या फिर स्पीड के ऊपर जाके इसको आप थोड़ा सा इसका स्पीड को बढ़ा दोगे तो भी मीन्स ये थोड़ा छोटा हो जाएगा, ठीक है। फिर भी अगर कंप्लीट नहीं जा रहा है तो यार छोटा कर ही देते हैं, ओके। तो इस तरीके से छोटा कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पे ट्रांजिशन यूज़ करना है। तो ट्रांजिशन यूज़ करने के लिए मतलब कि जहाँ बीट है ना वहीं पे ट्रांजिशन यूज़ करना है, ओके। तो प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करेंगे, काफ़ी सारे ट्रांजिशन यहाँ पे जो पसंद आ जाए, ओके, जो पसंद आ जाए उसे आप यूज़ कर सकते हो। कोई इसमें लिमिट नहीं कि हाँ यार ये वाला ही यूज़ करना है या फिर ये वाला ही यूज़ करना है, जो अच्छा लगे उसे आप यूज़ कर सकते हो। सो ऑन एवरेज यार ये लाइट और एक ये जूम, दो इफेक्ट अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। तो मैं जूम को सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद डन करते। अगर इसे और अच्छा आप बनाना चाहते हो तो क्या करना ना, इसके ऊपर आना, मीन्स सेकंड वाले क्लिप के ऊपर एंड एफएक्स के ऊपर आके यहाँ पे आप एक एफएक्स यूज कर सकते हो, जीटर अप, ठीक है। एंड इसे स्टार्टिंग में डाल देना और ओके कर देना। तो यहाँ पे ये जो सेक इफेक्ट बनेगा वो और अच्छा बनेगा, ठीक है, कुछ ऐसा, ओके। अब ऐसा करने के बाद इसे कर देना है आपको डिलीट और लास्ट वाला जो पार्ट होगा ना, मतलब जो ये सेकेंड वाला क्लिप होगा उसे थोड़ा सा स्लो मोशन करना होगा ताकि वीडियो अच्छे लगे, अट्रैक्टिव लगे, ओके। तो स्लो मोशन कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल होगा।
स्पीड के ऊपर जाएंगे एंड उसके बाद जो पार्ट आपको स्लो करना है, ठीक है, तो ये वाला पार्ट अच्छा लग रहा है वीडियो में देखने में, तो इसी पार्ट को हम थोड़ा स्लो कर लेते हैं एंड उसके बाद सिंपली सा डन कर लेंगे। मीन्स जो पार्ट अच्छा लगे उसे स्लो कर लेना। ओके, तो देख सकते हो हमारी वीडियो यहाँ पे बन के रेडी हो चुकी। जस्ट स्टार्टिंग में जो इफेक्ट होता है लेंस ब्लर इफेक्ट, हमें उसे अप्लाई करना है एंड उसे अप्लाई करने के लिए मीन्स हमें कोई और एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है vivacut या फिर वीटा। मीन्स वीटा में भी हमें मिल जाता है lens blur effect, vivacut में भी मिल जाता है। तो आपके हिसाब से जो मीन्स आपको अच्छा लगे उसे आप यूज़ कर सकते हो। तो सिंपली सा एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। उसके बाद vivacut या फिर वीटा, ये दोनों में से किसी को यूज़ करके लेंस ब्लर इफेक्ट अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा vivacut क्योंकि उसमें अच्छा लेंस ब्लर इफेक्ट है। सो सबसे पहले ये एक्सपोर्ट हो जाए। ओके, तो एक्सपोर्टिंग कंप्लीट हो चुका है। अब सेव ओनली के ऊपर हमने क्लिक कर दिया, ये सेव हो गया, ठीक है। Then उसके बाद हम यूज़ करेंगे vivacut को एंड ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आता है यहाँ पे, ठीक है। एडिट के ऊपर हमें टैप करना होगा, क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है और अभी जो हमने वीडियो को बनाया है उस वाले वीडियो को हमें सेलेक्ट करना है। ओके, तो वीडियो सेलेक्ट करने के लिए बहुत ही सिंपल होगा, <laughs> इसके ऊपर टैप कर देंगे एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। अब लेंस ब्लर इफेक्ट अप्लाई करने के लिए सिंपली सा वीएफएक्स के ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जस्ट ब्लर में आएंगे, ठीक है। ब्लर में ही आपको यहाँ पे बहुत सारे मीडियन मिल जाएगा, ठीक है। ये मीडियन जो आप देख पा रहे हो ये एक ब्लर है, ठीक है, लेंस ब्लर इफेक्ट है एंड उसके बाद ये वाला भी है। तो जो आपको पसंद आ जाएगा, ठीक है, आप उसे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी सारे दिए हुए हैं, जो पसंद है आप उसे यूज़ कर लेना, ठीक है। तो ये वाला ज़्यादा बेटर लग रहा है, ठीक है, लेंस ब्लर ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैंने सारा ट्राई करके देख लिया, तो इन सभी को हटाते हैं, ठीक है। एंड स्टार्टिंग में जाके ये लेंस ब्लर को सेलेक्ट करते हैं और इसे कुछ दूर तक अप्लाई करते हैं। और आप देख पा रहे हो अप्लाई करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ रहा है, हमें सिंपली से यहाँ क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करके रखना है और ये अप्लाई हो जा रहा है, ठीक है। तो बस स्टार्टिंग में ही अप्लाई करना है। सो स्टार्टिंग में हमारा अप्लाई हो चुका है कुछ इस तरीके से और देख सकते हो, बट ये दोबारा आ रहा था ना तो थोड़ा सा इसे हम छोटा कर देंगे। ओके, इस तरीके से ये अप्लाई हो चुका। उसके बाद यहाँ पे हमारा ये एनिमेशन आएगा और अच्छे वाले वीडियो, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हो बन चुका हमारी वीडियो। अब एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना रेजुलेशन एंड एक्सपोर्ट कर लेना। I hope आपको ये ट्यूटोरियल समझ में आएगा कि किस तरीके से बनाना, ज़्यादा हार्ड नहीं था यार, मतलब कि थोड़ा सा स्टेप्स आपको ज़्यादा लग रहे होंगे बट हार्ड तो नहीं था ना। दो ठो हमें snapchat में वीडियो शूट करना था, उसके बाद वी एन एडिटर में थोड़ा सा एडिटिंग करना था एंड उसके बाद जस्ट यहाँ पे लेंस ब्लर इफेक्ट अप्लाई करना था, हो तो गया। ओके, I hope आपको ये समझ में आ चुका होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।